हेलो एवरिवन तो मेरे चैनल टेर्स गार्डरिंग वर्क में आप सभी का स्वागत है और आज के टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे मेरे जो टेर्स है उसका मैंने डिजाइन के से किया उसकी कॉस्ट मुझे क्या ही तो चलिए देखते हैं तो यह है मेरा टेर्स गार्डन जिसके मैं अभी वीडियो शो कर रहा हूं तो मैंने अपने टेर्स गार्डन पे पहले जो ग्रोबैक्स थे वो भी लगाए हैं उसके पात मैंने थीरे-धीरे स्टडी करेके अपने आपको थोड़ा सा नॉलेजिबल बनाया है टेर्स पे और क् अच्छा कर सकता हूं कि मेरा टेर्स गार्डन में लोट कम हो टेर्स गार्डन पे और मिटिंग और जो मेरे पास खाद है उसका एक अच्छा सा कंपोस बना के मैं उसमें बहुत अच्छे प्लांस लगा सकता हूँ तो मैंने ड्रम्स जो प्लास्टिक के ड्रम्स होते हैं वो लाये हैं हाला कि मैंने कुछ मैंगो जो लगाया है जिन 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 लोगों ने अपने टेरिस गार्डन्स पे उनके भी वीडियो देखी थी उनके पास भी काफी सारे ड्रम्स थे जिसमें उ तो मैंने भी वही एक कौपी-पेस्ट वाला सिस्टम किया है बट थोड़ा अलग तरीके से मैंने यहाँ पे कैंड़स लगाए हैं काफे सारी स्टडी क्या स्टडिकि हैं कि क्या डिसाइडवेंड़ेश होते अगर मैंने Plastic के ड्रम लगाये है और disadvantage को कैसे में rectify कर सकता हूँ उनकी जो भी problems है उनको कैसे solve कर सकता हूँ तो इन जो drums है इनकी एक problem यह है कि आप अगर ध्यान से देखें तो यह जो area है यह बाहर वाला यह सारा का सारा मतलब plastic है तो उसमें aeration नहीं होती और अगर यहां पर अगर सबसे best माना जाता है मिट्टी का तो मिट्टी के outer side का जितना area होता है मतलब aeration हो जाती है तो ऐसा मुझे कुछ चाहे था कि प्लास्टिक के ड्रम बहुत बड़ा है उसमें मिट्टी भी ज्यादा रहेगी मतलब volume ज्यादा रहेगा तो aeration नीचे तक नहीं पहुचेगा इसके लिए क्या क्या है यह जो candle है वो candle लगाई है मैंने इस candle का advantage यह है कि यह टॉप टू बॉटम aeration प्रोवाइड करीगी और इसके लिए मैंने एक dedicated वीडियो बनाई है आप मेरे चैनल पर जाके वो देख सकते हैं मैं उसका link i button और description में देदूंगा आप उसको जरूर देखे उसके बाद मैंने काफे सारी वहाँ पत्या डाली है और उस पी उपर मैंने as a burden धीरे धीरे step by step layer by layer मिट्टी डाली है मतलब पत्या डाली मिट्टी डाली पानी डाला पत्या फिर से compress हो गई उसके बाद और पत्या डाली और मिट्टी डाली और पानी डाला यह process में ने की है इसका advantages यह है कि यह slap पे बहुत ज्यादा burden ने डालती क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा में वो स्लैब पर पढ़ रहा है ऐसा नहीं है आप अगर मैं कैलकुलेशन की बात करूँ तो 25 to 50 kg तक के जितने मेरे ड्रम से पर ड्रम की अवसत जो एक कॉस्ट आती है तो वही है वेट 30 kg to 50 kg के आसपास तो यह है और मैंने पत्या डाली फिर उन पत्यों का कुछ वेट नहीं होता पहले ही तो फिर हम देखते हैं कि इसके पहले का जो मैंने टेर्स सेटप बनाया था मैंने जो ग्रोबैक की तरह इनको भी यूज़ किया था यह जो खाद होती है नपीके वाली उसकी बोरिया है काफी स्ट्रॉंम थी जब मैंने यह लगाई थी और उसकी यह अधा फर्टिलाइजर भी ने डालते तो उस तरह सा मैंने एक सेटप बनाया था कि मिट्ट्य को कई तो भी रखना है और तब मुझे आइडिया आया कि इसमें क्यों ना कुछ बेल वाले जो प्लांस होते जैसे करेला हो गया इस तरह के कुछ प्लांस लगाए जाए बट व यहां पर ना एरेशन प्रॉपर नहीं हो रहा था मतलब इसके जो रूट से जो भी मैंने आप प्लांट लगाया था वह ज्यादा अच्छे से ग्रो नहीं हो रहा था उसकी जो पत्या है वह बढ़ नहीं रही थी इतनी मिट्टी होने के बावजुद्य बढ़ क्यों नहीं यह मैं सोचने में पढ़ गया था फिर मैंने काफी सारे रिचर्च की बहुत सारे किताबे पढ़ी जो बीएस सी अग्रिकल्चर की बोक्स आती हैं वह मैंने रेफर की तब मुझे पता चला कि इन प्लांट्स के रूट्स को चाहिए होती है एर और जो मिट्ट अगर यहां मिट्टी का गमला इतना बड़ा रखा होता तो शायद यह ग्रो हो जाता मैंने काफी सारे यूट्यूब की वीडियो भी देखे थे वहाँ पे चोटे चोटे गमलों में बड़ी बड़ी वह बेटल ग्रॉट्स की होती है मतलब बेली वाली जो पौदे होते वह अच्छे का से ग्रो कर रहे हैं उस मिटिकंपोज वाला जो भी कंपोजड है वह डालके और मैंने इतने बड़ी रखी यहां पर पौरी फिर भी नहीं हो रहा तो धीरे-धीरे मैंने स्टडी की कि किस तरह से में क्या-क्या प्रॉब्लम्स आते हैं और उनको कैज से सॉल करू तो रहे हैं और स्टेब बाए स्टेब मैंने जो भी प्रॉब्लम्स आये उनको सॉल करने की कोशिश की मुझे हलका भी रखना था अपने स्लैप पे जो भी में ड्रम्स या पॉट्स लगाओ और उसमें अच्छे-च्छे मुझे प्लांट्स को निउट्रेशन देने थे जो मु मतलब अगर आप सीटी में रह रहे हो और आपका इंडेबेंडेंट हाउस है अगर आपको इस तरह से बनाना हो और यह कैंडल नहीं मिल रहे तो क्या गरेंगे आपके पास घर में काफी सारा कीचन वेस्ट होता है या कहीं आप आरा मशीन जहां पे लकडिया काटी जाती है वह बहुत सारा भोसा होता है वो भी आप उसमें कामे ला सकते हैं थोड़ा सा डिकम बोज होने में टाइम लगेगा बट हो जाएगा अच्छे से तो मैंने हल ड्रम में काफी सारी बेली बेलिया लगाई हैं और मुझे फूर्ट भी मिले हैं अभी तो मेरा मतलब जैनवरी चल रहा है तो तब तक तो यह सूख चुकी है बट जब यह सीजन था तब इन्होंने मेरा साथ दिया है और मैं काफी सारे मतलब मैंने 20 to 25 अब तक ड्रम्स लाए हैं और उनको बीच से काटा हैं ताकि एक लेवल होता है मिट्टी का किसी भी ड्रम में कि आप वही रखो तो मैंगो ट्री जो मैंने फुल रखा हैं क्योंकि इसकी कॉलिटी कुछ जाधा है अच्छी थी जो इसको काटने का मेरा मन नहीं किया मैंने नहीं काटा बट बाकी जो हैं वो मैंने हाफ-ाफ कट किये हैं और जो नीचे वाला पोर्जन होता है वहाँ पे काफी सारे होल्स के औ और उपर वाले पोर्शन पर जो उनकी कवर आते हैं बलैक कलर के वो मैंने लगा के रखे थे इसमें एक चीज़ और है मैंने जहां बलैक कवर नहीं था वहाँ पे प्लेन मतलब मेरे प्लेक कवर उस ड्रम का नहीं था अवाइलेबल तो मैंने एस इस ही रखा बट जो मेरे पास काफी सरी पत्या थी वो मैंने वहाँ पर डारी थी तो इसका मतलब मुझे लगभग कॉस्ट कितना आया अगर मैंने जो खरीदा है कबाड़ी वाले से मतलब कबाड़ी के दुकान में जाता था काफी बार विजिट किया कभी होते थे कभी नहीं होते थे वो भी एक बट मुझे 40 रूपीज एक स्टैंडर्ड 40 रूपीज पर केजी के प्लास्टिक के जो मैंने लिया है ड्रम उसकी सबसे मुझे पड़े है एक प्लास्टिक का ड्रम के लगभग 4 किलो वेट होता था 4 किलो में तब ज्यादा ही बता रहा हूं 3.5 किलो से लेके 3.7 केजी तक ह होता था 4 किलो अभी तक एक भी ड्रम मेरे पास ऐसा नहीं है जो 4 किलो गया हो सिवाए एक हाई कॉलिटी के जो मैंने अभी काट के आपको इस वीडियो में दिखा रहा हूं यह वाला यह साथ किलो में गया था साथ किलो का वेट इसका बट बाकी 4 किलो के नीचे ही थे तो हर एक प्लास्टिक के जो ड्रम में मैंने लगाये थे और हर एक प्लास्टिक के ड्रम की जो कीमत है वो 160 रुपे के आसपास आई है 120 से 160 और मेरे पास टोटल है अभी मैंने जो टोटल ड्रम्स लाये थे जो पूरे फुल वाले थे जिनको मैंने काटा नहीं 1760 रुपे के लगभग मुझे पड़े हैं यह आवरेज बता रहा हूँ लगभग मुझे इससे कम ही पड़े हैं और जो पेट्रोल का होता है वह मैंने 250 रखा हैं क्योंकि मैंने मेरे यहां से जो कबाड़ी वाला है उसका दुकान लगभग देड़ किलोमेटर है तो ग्यारा बार मतलब 22 बार जाना आना देड़ किलोमेटर तो लगभग 200 रुपी स्टो पेट्रोल के लगएंगे और मैंने जो मिट्टी लाई थी ट्रैक्टर से वह एक ट्रॉली वह 600 रुपे की पड़ी थी यह कोरोना टाइम के पहली की बात है 2020 के लगभग स्टार्टि लाई थी आज अगर आप देखो तो डबल प्राइस पखड़ो इस क्या 1000 रुपे से 1200 रुपे तो आप अपने बजेट के अनुसार इसे जोड़ सकते हैं एक अधर और इंपोर्टन थिंक है कि आप अगर टेरिस में लगाना है आपको हलका भी रखना है अपना स्लैप तो आप काफी सारी पत्यों का यूज करें अपने घर का जो किचन वेस्टे उनका यूज करें आप जब वहाँ पे मिट्टी डालते हैं तो मिट्टी और डिव जनफिक्सेशन के लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टन होते हैं आप अर्थवर्म और मिलिपेट्स को बढ़ने दे पनपने दे अगर आपके पास नहीं है तो कईसे खरित के लाए जब रेनी सीजन का टाइम होता है तो आपको आसपास तो मिली जाएंगे जब पानी भरा र कीजिए वहां से आउटर साइड से छोटे-छोटे छेद कीजिए उसमें काफी सारे पत्तर भरिए और उसको जो आप आप आमने ड्रम में भरा है वहां साइड में रखिए अगर आप पत्तर ने भरना जाते तो आपके वास इटे होंगे लाल वाली जो मिट्टी की बनती है उसके तुकड़े कीजिए वो डाल सकते हैं या वो भी नहीं हो तो अब भी आजकल AAC सिमेंट के बने हुए जो पोरस होते हैं पानी पे आप डालोगे तो वो पानी पे तेरते हैं काफी हलके होते हैं अगर उसके construction site पे कुछ तुकड़े पड़े हो वो आप ला सकते हैं करेंगे और कुछ टाइम बात आप उस हॉलो पाइप को निकाले पत्या वही रखे उस आरेंजमेंट के और इस सब चीज़ों में सबसे ज़्यादा important है patience जो हम में नहीं होता बट मेरे दो साल की मेहनत है यह कि मैंने इतना terrace garden में दीरे दीरे पत्यों के खाद और जो soil है उसका एक proportion किया है और आप दीरे दीरे ही करें ऐसा नहीं है कि आप चाहेंगे कबाड़ी वाले के पास और एक दिन में 100 का drum लेके आए ऐसा ना करें एक एक महिने में एक या दो ड्रम आपकी जो भी pocket money होगी एक देड़ सरूपे के अंदर मुझे क्या मिल सकता है एक महिने में खर्च करें एक या दो ड्रम लाए उनको अच्छे से उनमें पत्या हो कई से लाई लाई होई आपके घरका की चैनवेस्टों वो धीरे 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 या आप एक एक ड्रम तब बढ़ाए एक एक complete होने के पाथ इस तरह से तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप मेरे चैनल को subscribe कर सकते हैं मेरे वीडियो उसको like कर सकते हैं अगर आपको कुछ doubt हो मेरे इस जो में मैंने बताया और उसमें कुछ doubt हो आपको तो आप मुझे comment करें कि ये कैसे कर सकते हैं ये कैसे नहीं कर सकते मेरा telegram group है आप उसे join करें उसकी link में description में दे दूंगा thank you so much for watching my video